हाँ तो पिछले क्लास का ही होमवर्क है ना? तो इसमें कितने फंक्शनल ग्रुप है और कौन क्या है, नाम बता सकते हैं आप? कितने हैं इसमें बताइए। इसमें फंक्शनल ग्रुप कितने हैं? तीन है। चलिए, इस फंक्शनल ग्रुप का नाम बताइए। अल्कोहल है। चलिए, ठीक है, ये अल्कोहल है। ये बता सकते हैं क्या? यहाँ पर एक हम लोगों का ये एक फंक्शनल ग्रुप है और ये हम लोगों का कौन सा है? प्राइमरी एमीन है। प्राइमरी एमीन है। क्या है वो? प्राइमरी एमीन है। ये हो गया हम लोगों का प्राइमरी अमीन, अमाइन एमीन बोलिए, चलेगा। और कोई फंक्शनल ग्रुप यहाँ दिख रहा है आपको? ये क्या दिख रहा है? सेकेंडरी अमीन है, ध्यान से, ये क्या बताइए? सेकेंडरी अमीन है। आया समझ में? कितने लोगों का ये तीनों सही है? हाथ उठाइए। कितने लोगों का गलती हुआ है ये बताइए। हाँ, प्रतीक, हिमांशु, पंकज, कहाँ गलती हुआ, क्या गलती हुआ बताइए। किसको आपने क्या लिखा ये बताओ। हाँ, क्या लिखा आपने? अमाइड। किसको आपने अमाइड लिखा? इसको? क्यों अमाइड कैसे लिखा आपने? अमाइड का क्या बताया गया था बताइए। अमाइड का फंक्शनल ग्रुप क्या था? अमाइड का फंक्शनल ग्रुप क्या था, याद है किसी को? हाँ बोलो बोलो बोलो। अमाइड उसको बोलना सही नहीं होगा, एसिड अमाइड बोलिए। आई बात समझ में? क्या लिखवाया था मैंने? एसिड अमाइड लिखवाया था। तो आपको याद होगा जब एसिड अमाइड लिखवाया था मैंने तो ऐसे बताया होगा कि आर से सी डबल बॉन्ड ओ और इसके साथ क्या जुड़ा हो, एन एच टू। ये आपका एसिड अमाइड है, है ना, यही है ना। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो आपको एन एच टू दिख रहा है वो यहाँ से ये बॉन्ड से जुड़ा हुआ है और इसके इधर क्या है, कार्बन है, इसके इधर क्या है, कार्बन है, यहाँ पे क्या है, कार्बन है। तो कार्बन से डायरेक्टली जो है वो एन एच टू अटैच्ड है। आई बात समझ में? यहाँ पे क्या है, एन एच टू जिस कार्बन से जुड़ा है उस कार्बन पे, कार्बन के साथ डबल बॉन्ड पे ऑक्सीजन है। तो एन एच टू जिस कार्बन से, नाइट्रोजन जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है, क्या इस कार्बन पे डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन है? नहीं है ना। तो फिर ये एसिड अमाइड नहीं है, ये सिर्फ ये वाला फंक्शनल ग्रुप है और ये कौन है, अमीन है। आई बात समझ में? क्या है, कोई दिक्कत?
अगर गलती हो रही है तो कहाँ हो रही है उसको पकड़ना आवश्यक है, ध्यान रखिएगा। क्लियर हो गया? तो एसिड अमाइड और अमीन दोनों डिफरेंट है। आई बात समझ में? यहाँ पे थोड़ा सा आप ठीक भी कर लीजिएगा। शायद कल वाले सेंटेंस में एक चीज़ था कि primary, secondary and tertiary acid word यहाँ भी आ गया था, तो हटा दीजिएगा। Amines are different functional groups, यहाँ ठीक है, एसिड अमाइड्स ये लिखा जाता है, ये primary, secondary and tertiary amines. Acid अगर उसमें वर्ड है तो उसको काट के हटा दीजिए। इसमें बताइए तो कितने फंक्शनल ग्रुप हैं, आपने काउंट किए पहले ये बताओ कितने हैं? चलो कुछ लोग कह रहे हैं कि इसमें पांच फंक्शनल ग्रुप है, और किसी का कुछ अलग आया, चार या छह? नहीं, कितने लोग हैं? पांच आए हैं, हाथ उठाओ। आप लोगों ने काउंट ही नहीं किया क्या? वो उज्जवल नहीं बनाया तुमने ना? कितना है बताओ? तीन, और आपको भी तीन, अच्छा ठीक है। ये वाला जो आपको दिख रहा है, ये वाला क्या दिख रहा है बता सकते हैं आप? ये क्या दिख रहा है? ये आपका कार्बोक्सिलिक एसिड है। क्या है बोलो? कार्बोक्सिलिक एसिड है। एक फंक्शनल ग्रुप तो यहीं पे हो गया। और बताओ ये क्या दिख रहा है आपको बता सकते हो? ये तो दिख रहा है कीटोन सीधा सीधा, तो दूसरा फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे मिल गया हम लोगों का। और बता सकते हैं आप ये क्या दिख रहा है आपको? ये दिख रहा है ईथर, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, ईथर। और बता सकते हो? बोलिए बोलिए, ये किसी को दिखाई दे रहा है सही से? हाँ बोलो बोलो, क्या है? एसिड एनहाइड्राइड, याद आया? एसिड एनहाइड्राइड है ये। और बताओ और क्या दिख रहा है आपको? हाँ ये क्या है? ये ये एस्टर है। क्या है? एस्टर है। एस्टर, एस्टर क्या है ये? एस्टर। ये देखो दिखाता हूं, ये कार्बन, सुनो सुनो, ये एज ए आर, आर का मतलब यहाँ पे अल्काइल ग्रुप, तो यहाँ पे जैसे कि जैसे ये कार्बन है, इसके साथ डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, फिर ये किससे जुड़ा हो? ऑक्सीजन से, और इसके बाद क्या आ जाए? कार्बन आ जाए, इसके बाद फिर से क्या आ जाए? कार्बन, यानी ऐसे अल्काइल ग्रुप। ध्यान से देखो, ये कार्बन है, यहाँ जो कार्बन है इसके साथ डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है, इसके इधर एक ऑक्सीजन जुड़ा है, और ये फिर किससे जुड़ गया यहाँ पे? अरे सी एच थ्री होगा, यहाँ कार्बन ही होगा ना, ये कार्बन से अटैच हो गया, फिर सी ओ, और यहाँ पे कौन है? कार्बन। वहाँ देखिए और ये देखिए, आपको ऑलमोस्ट चीज़ें दिखेंगी। आई बात समझ में? तो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको? एस्टर। तो इसके अंदर फंक्शनल ग्रुप कितने थे? एक, दो, तीन, चार, पाँच। और कौन कौन है? कार्बोक्सिलिक एसिड है, कीटोन है, ईथर है, एसिड एनहाइड्राइड है और एक एस्टर है। कितने लोगों का सही है? चलो बहुत बढ़िया, किया जाए। आप में कहीं अगर त्रुटि है, कोई गलती करा आपने तो उसको ठीक करिए। कोई बाकी है हाथ उठाइए। नहीं, चलिए इसमें बताइए कितने फंक्शनल ग्रुप हैं, इसमें कितने फंक्शनल ग्रुप हैं? ये क्या दिख रहा है आपको बता सकते हो? ये वाला क्या दिख रहा है? हाँ, ये क्या है बता सकते हैं आप? ये है आपका कीटोन। देखो अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है कि ये कीटोन है या कुछ और है या कुछ दिमाग में चल रहा है तो आप डिस्कस कर सकते हो। हाँ इतना ज़रूर है कि जो मैंने कल वो फंक्शनल ग्रुप का जो सीरीज लिखवाया था, जो टेबल लिखवाया था, वो आपको एक दो बार अच्छे से रीड करके आना चाहिए। याद कुछ मैंने बोला था कि दस पंद्रह तक याद कर लेना, उतना करके आना चाहिए था आपको, फिर आप अच्छे से पकड़ पाओगे, समझ पाओगे। तो ये कीटोन है, हालाँकि आप इसको चाहो तो स्ट्रीट बना के देख सकते हो। यहाँ पे आपको दिखेगा ये सी एच थ्री दिखेगा, यहाँ पे आपको सी दिखेगा, इसके साथ डबल बॉन्ड में ओ दिखेगा, फिर यहाँ पे ऐसे कार्बन दिखेगा। इसके बाद जो है वो अलग बात है, लेकिन ध्यान से देखो अब तो आपको ये दिख रहा होगा क्या था कीटोन वाला, सी डबल बॉन्ड ओ, इधर एक आर था, इधर एक आर था। याद आया? नहीं आया? ठीक है। अच्छा वो भी कंफ्यूजन कब होता है? जब यहाँ पे हाइड्रोजन आता है, जब ऑलरेडी दोनों तरफ कार्बन है तब तो आपके लिए और आसान होना चाहिए। आई बात समझ में? ठीक है। तो अब ये आपका कीटोन है और इसमें कोई फंक्शनल ग्रुप ये बता सकते हैं क्या है? क्या आप ये बता सकते हो कि ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? ये है आपका अल्डिहाइड। ये क्या है बताइए? ये क्या है बताओ? एल्डिहाइड है ये, ठीक है। और कोई फंक्शनल ग्रुप बताइए आप। ये अल्कोहल नहीं दिखाई दे रहा आप लोगों को? ये अल्कोहल है क्या? है ये अल्कोहल है? नहीं, ये एक साथ ये वाला देखिए जरा, इस कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ और उसी के साथ तो ओ एच जुड़ा है ना, ये क्या है बताओ? कार्बोक्सिलिक एसिड है ये, कार्बोक्सिलिक एसिड है ये। चलो तो और कोई फंक्शनल ग्रुप आपको दिखाई दे रहे हैं? अगर नहीं दिखाई दे रहे हैं तो मैं आपको दिखा देता हूँ। एक यहाँ पे आपको दिखना चाहिए और वो फंक्शनल ग्रुप कौन सा होना चाहिए? अल्कीन होना चाहिए। मुझे लगता है ये बहुत लोगों ने छोड़ा होगा। चलिए इसमें आ जाइए, बताइए ये फंक्शनल ग्रुप कौन सा है बता सकते हो?
ये फंक्शनल ग्रुप कौन सा है? चलो, सारी जनता कह रही है अल्कोहल, तो मैं लिख देता हूं। हाँ, अल्कोहल। इसको जब जब मैं देखता हूं तो एक गीत याद आता है, बाद में कभी सुनाऊंगा। ये बता सकते हो कौन सा गीत याद आता है? अच्छा, ये क्या है बताओ? ये ईथर है। वेरी गुड, बहुत अच्छे उज्जवल, तुम्हारा भविष्य उज्जवल है। ये बता सकते हो कौन सा है? क्या है ये? ये प्राइमरी अमीन है। क्या बात है। बाकी लोगों का जिंदगी। ये बताओ क्या है? ये क्या है? अरे वाह, आप लोग पहचान ले रहे हो ये सब, तो धन्य हो गए भाई। सेकेंडरी अमीन है। तो आप लोगों को याद तो हो नहीं रहा था, फिर पहचान कैसे ले रहे हो? सेकेंडरी अमीन है। ये बताओ क्या है अब? NO2 कहीं लिखवाया था मैंने? क्या लिखवाया था मैंने? नाइट्रो। अरे वाह, क्या है ये? नाइट्रो है ये। और कुछ बताओ, कौन है बताओ? ये क्या है? ये क्या है? ये हैलोजन है भाई। और जिस दिन इसका नाम लिखा जाएगा ना, याद रखना क्लोरो ब्रोमो ऐसे करके आएगा ये सब, ठीक है? फ्लोरो क्लोरो ब्रोमो आयोडो, इसीलिए इसका प्रीफिक्स देखना लिखवाया गया था हेलो। कल वाले क्लास में इसका प्रीफिक्स क्या लिखवाया गया था? हेलो लिखवाया गया था, ठीक है। तो इसमें ये सब फंक्शनल ग्रुप है और इन सब के नाम है। कोई दिक्कत? आगे बढ़ा जाए, और कुछ तो छूट नहीं रहा। अगले पे आते हैं, इसमें बताया जा सकता है। चलो इधर से शुरू कर लेते हैं। बताइए ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, जल्दी बता दो। हाँ, ये अल्कीन है। कौन सा है? अल्कीन है। चलो ये बताओ कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, क्या है बताइए? अच्छा कीटोन है। अरे वाह, क्या बात है, ये कीटोन है, बहुत बढ़िया। ये बता सकते हो? हाँ, ये क्या है? आइसोसाइनाइड। क्या ये? जब नहीं, जब कार्बन डायरेक्टली अटैच हो, सीएन में जब कार्बन अटैच हो कार्बन से तो वो साइनाइड, लेकिन नाइट्रोजन पहले अटैच हो तो वो क्या होगा? आइसोसाइनाइड। ठीक है, ये क्या है? आइसो, यहाँ ये होगा क्या? स्पेलिंग थोड़ा आप लोग देख लेना।
और ये होगा कि नहीं होगा? नहीं होगा ना, क्योंकि ऑर्गेनिक में ना स्पेलिंग बहुत मायने रखता है, कहाँ क्या होना चाहिए नहीं होना चाहिए। इसमें अगर जहाँ भी थोड़ा एरर दिखे बोल दीजिएगा आप लोग, ठीक है। आइसोसाइनाइड, ये बता सकते हो क्या है? साइनाइड, सही है। चलो ये बताओ क्या है? अरे जल्दी बोलो, पनवेल निकलना है, जल्दी बताओ ये क्या है? अरे अल्डिहाइड है भाई, क्या बोलो? अल्डिहाइड है। और बहुत सारा करोगे ना तो एक तो एक्सपीरियंस होगा या सोच के बताओगे, धीरे धीरे पता है क्या होगा, ऑटोमेटिकली समझ में आने लगेगा ना कि डबल बॉन्ड के साथ अगर ऑक्सीजन हो, सुन ध्यान से, डबल बॉन्ड के साथ अगर ऑक्सीजन हो ना, और अगर एंड पे हो, किनारे पे हो, तो वो अल्डिहाइड ही होता है। क्या बोला मैंने? मैं कैसे भी बना दूं, ध्यान से सुनो, कैसे भी कोई चेन बना रहा हूं, ऐसे यहां से निकाल दिया और ये ऐसे कर दिया, डबल बॉन्ड पे ऑक्सीजन डाल दिया, पता है क्या है? अल्डिहाइड है। आई बात समझ में? यहां मैंने ये डबल बॉन्ड ऐसे कर दिया ना, यहाँ पे ऑक्सीजन लगा दिया, पता है क्या है? अल्डिहाइड है ये। आई बात समझ में? कहीं भी एंड पे अगर डबल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन है, धीरे धीरे आपको खुद पकड़ में आने लगेगा कि वो क्या हो गया, अल्डिहाइड हो गया। आई बात समझ में? ठीक है, चलो अगले पे आते हैं। हाँ, इसके अंदर बताया जाए क्या बोलती है जनता, बताया जाए, बताया जाए। NH2 इससे इधर से आते हैं, ये क्या बताओ? अरे वाह, प्राइमरी अमीन है ना, तो प्राइमरी अमीन लिख देता हूं, प्राइमरी अमीन। चलो ये बता सकते हो क्या है? फिर से मुझे गीत याद आ गया, अल्कोहल। वो सुना आपने, तुझे तेरी खुशबू से पहचान लूंगा। तो अल्कोहल की जो खुशबू होती है ना भाई, हाँ, दूर से ही समझ में आता है कि चल रहा है, पार्टी चल रहा है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। ये बताओ, ये बताओ, ये कौन बोल रहा है अल्कोहल है? ये सारी जनता को क्या बोलनी पड़ेगी भाई, ये फिनॉल है। हर OH अल्कोहल नहीं होता, हर OH अल्कोहल नहीं होता। OH जब डायरेक्टली बेंजीन रिंग से अटैच हो तो क्या होगा, फिनॉल होगा। बोला गया था अल्कोहल जब डायरेक्टली बेंजीन रिंग से अटैच होगा तो क्या होगा, फिनॉल होगा। आई बात समझ में? और फंक्शनल ग्रुप में फिनॉल लिखवाया गया था कि नहीं लिखवाया गया था? अरे बोलो, लिखवाया गया था, ठीक है। तो ये आपका जो है सो कि फिनॉल हो जाएगा। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े, और है इसमें नहीं, इतना ही था ना।
हाँ तो ये लिख लीजिए, आप लोग नहीं लिखे थे तो। अच्छा यहीं पे आपका एक टेस्ट ले लें, जल्दी से बताना, ये बताओ तो क्या है? हैं? अल्कोहल है? फिनॉल नहीं हुआ? क्यों? हाँ ये बेंजीन रिंग नहीं है भाई, ये बेंजीन रिंग नहीं है। हाँ इसके अंदर अंदर की बात आएगी ना तो अब ये हो जाएगा क्या? बोलो, अब ये फिनॉल हो गया। क्या हो गया ये? अच्छा ये जो गोला घेरा जा रहा है ना, ये आप ऐसे भी दिखा सकते हो, अल्टरनेट पोजीशन पे तीन ऐसे पाई बॉन्ड, आई बात समझ में? एक छोड़ के एक ऐसे दिखा सकते हो, दोनों सेम ही चीज होता है। या तो अंदर ऐसे गोला दिखाओ या फिर ऐसे दिखाओ, दोनों सेम चीज है। चलो करो ये। अगला टॉपिक है होमोलोगस सीरीज। इसको बोलते हैं सजातीय श्रृंखला या समजातीय श्रेणी, समजातीय श्रृंखला, आप इस तरह से कह सकते हो। होमोलोगस सीरीज ये क्या होता है? तो collection of compounds having same chemical properties and different physical properties are known as homologous series. मतलब आप कह सकते हो कि बहुत सारे कंपाउंड्स का एक ऐसा कलेक्शन होगा, एक ऐसा संग्रह होगा जिसमें क्या होगा, सबकी केमिकल प्रॉपर्टीज एक जैसी रहेगी, लेकिन उनके जो फिजिकल प्रॉपर्टीज होंगे वो डिफरेंट होंगे। तो ऐसा क्यों होता है और किस तरीके से हम लोग इसको समझ सकते हैं? जैसे मान लो मैं इसमें से ऐसे कंपाउंड ले लेता हूँ, हम लोगों का C H three O H, तो ये जो ओ एच है आपका, ये क्या है बता सकते हो? अभी अभी पढ़ के आ रहे हो आप, फंक्शनल ग्रुप है। तो जो फंक्शनल ग्रुप होता है किसी कंपाउंड के अंदर, वो रिस्पॉन्सिबल होता है केमिकल प्रॉपर्टीज के लिए। किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है? किसी कंपाउंड का, किसी यौगिक का रासायनिक गुण क्या होगा, केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होगी, उसके लिए उत्तरदायी होता है, उसके लिए जवाबदेही हो, जिसकी होती है, जो रिस्पॉन्सिबल होता है वो कौन होता है? फंक्शनल ग्रुप होता है। तो ऐसा ही मैं एक और कंपाउंड लिखने जा रहा हूँ, जैसे सी एच थ्री लिखा मैंने, फिर सी एच टू लिखा मैंने, और फिर यहाँ पे ओ एच लिख दिया। तो मैं आपसे पूछूँ कि इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज और इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज सेम होगी या अलग-अलग? तो मैंने अभी क्या बताया कि किसी कंपाउंड की जो केमिकल प्रॉपर्टी होती है, जो रासायनिक गुण होता है, वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है? फंक्शनल ग्रुप होता है। तो इसमें फंक्शनल ग्रुप कौन है? अल्कोहल है। इसमें कौन है? अल्कोहल है। तो अगर दोनों में फंक्शनल ग्रुप सेम है ना, तो आप कह सकते हैं कि इसका जो केमिकल प्रॉपर्टी होगा, इसका भी केमिकल प्रॉपर्टी वही होगा। आई बात समझ में? अब मैं और भी ऐसे लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ देखो जरा, C H three, C H two, C H two, O H.
क्या मैंने फंक्शनल ग्रुप चेंज किया? नहीं चेंज किया। और अगर फंक्शनल ग्रुप चेंज नहीं किया तो इस कंपाउंड की केमिकल प्रॉपर्टी चेंज हुई? नहीं। तो इसकी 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 तो यहाँ पे जो है सो कि इन तीनों की जो केमिकल प्रॉपर्टी जो है, जो केमिकल प्रॉपर्टी है, वो सेम होगी, लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होगा? अलग अलग होगा। अब फिजिकल प्रॉपर्टी जैसे मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, ये सब चीज़ें बदलेंगी। और वैसे आप ये बात जानते हो कि क्यों बदल सकती है, तो आप ध्यान से देखो तो इस मॉलिक्यूल का जो मोलर मास होगा, इस मॉलिक्यूल का मोलर मास होगा, इस मॉलिक्यूल का जो मोलर मास होगा वो क्या होगा? डिफरेंट होगा, अलग अलग होगा। आई बात समझ में? और आपको एक चीज़ पता होगा कि मोलर मास बदलते हैं तो मॉलिक्यूल टू मॉलिक्यूल जो van der Waals force of attraction होता है वो क्या होता है? बदलता है। साइज पे, शेप पे, जो उसका मोलर मास होता है उस पर डिपेंड करता है। याद है आपको? अरे बोलो, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सो कि इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होगी? अलग अलग, लेकिन केमिकल प्रॉपर्टी क्या होगी? सेम। तो आप कह सकते हो कि ये जो आप यहाँ पे सीरीज बनाया ना आपने, ये जो आपने श्रेणी बनाया, इसको आप कह सकते हो सजातीय श्रेणी, समजातीय श्रेणी, सजातीय श्रृंखला, होमोलोगस सीरीज कह सकते हो। आई बात समझ में? इसी तरह से आप और भी सोच सकते हो, जैसे मान लो कि मैंने उठा लिया कार्बोक्सिलिक एसिड वाला, इसको उठा लिया कार्बोक्सिलिक एसिड, ये तो मैंने अल्कोहल वाला उठा लिया था, कार्बोक्सिलिक एसिड वाला उठा लिया, और जस्ट मैंने पहले ले लिया चलो H C O O H ये वाला, फिर मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ C H three C O O H ऐसे, ये देखना मैं फंक्शनल ग्रुप चेंज नहीं कर रहा, सिर्फ क्या चेंज कर रहा हूँ ध्यान से देखो, फंक्शनल ग्रुप वही रख रहा हूं मैं, क्या लग रहा है बता सकते हैं आप? इन सब में अगर फंक्शनल ग्रुप एक जैसा है, सब में कार्बोक्सिलिक एसिड है, तो इन सब की केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होगी? सेम होगी। सबकी केमिकल प्रॉपर्टीज सेम होगी, लेकिन फिजिकल प्रॉपर्टीज इनके क्या होंगे? अलग अलग। तो ये जो सीरीज बना, ये जो श्रृंखला बना, ये जो श्रेणी बनी, इसी को हम कहेंगे होमोलोगस सीरीज बोलेंगे। आई बात समझ में? कोई दिक्कत? देखो अब आप जहां से पकड़ सकते हो, जो आपके लिए आसान तरीका होता है, जो आप टेंथ में सीख के आते हो कॉन्सेप्ट या थोड़ा बहुत पढ़ के आते हो, उसके लिए कुछ पॉइंट्स मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। जैसे और भी आप बहुत सारे होमोलोगस सीरीज होते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखा हुआ है, आप इसको पढ़ लीजिए, आपको थोड़ा सा और भी ज़्यादा ये एहसास हो जाएगा कि इससे रिलेटेड क्या-क्या पॉइंट्स हमको ध्यान में रखने होते हैं। All members of homologous series must have same functional group. क्या बोला गया? एक होमोलोगस सीरीज के, एक सजातीय श्रेणी के जितने सारे कंपाउंड होंगे ना, उसमें निश्चित रूप से क्या होना चाहिए? सेम फंक्शनल ग्रुप होने चाहिए। और सेम फंक्शनल ग्रुप क्यों होने चाहिए? क्योंकि आप जरा इसका डेफिनेशन देखो कि होमोलोगस सीरीज़ के जितने सारे कंपाउंड होते हैं, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती है? समान होती है। और ये समान तभी रहेगी जब उस सीरीज़ में सबके साथ फंक्शनल ग्रुप क्या रहेगा? सेम रहेगा। तो यहाँ पे ये पहला लाइन इंपॉर्टेंट है इस से रिलेटेड। दूसरा two consecutive members of homologous series HS का मतलब है homologous series differ by C S two और 14 ग्राम। वैसे भी कार्बन का मास कितना होता है बताओ? मोलर मास कितना होता है? 12 ग्राम पर मोल। दो हाइड्रोजन है तो दो, जोड़ दो कितना हुआ? बारह दो कितना हुआ? चौदह। तो यहाँ पे क्या बोला गया कि अगर आप two consecutive members of homologous series मतलब उस होमोलोगस सीरीज़ के, सजातीय श्रेणी के दो लगातार अगर आप उसमें से कोई भी कंपाउंड आप लेते हो ना तो उसमें डिफरेंस कितना का होना चाहिए? मास का डिफरेंस होना चाहिए चौदह ग्राम का, या ऐसे देखो तो एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का डिफरेंस होना चाहिए। अभी जो मैंने यहाँ पे एग्जांपल लिया भी था ना, अगर आप ध्यान से देखोगे तो C H three O H है, यहाँ पे C H three O H में एक एक्स्ट्रा क्या आ गया? सी एच टू आ गया। कंजिक्यूटिव लगातार ध्यान से देखना, अगर इसके बाद इसको देख रहे हो तो फिर इन दोनों के बीच में सी एच टू का डिफरेंस है। इन दोनों को देख रहे हो, अब ऐसा है नहीं कि इसको देख रहे हो फिर इसको देख रहे हो तो पता लगेगा कि इसमें एक भी सी एच टू नहीं है, इसमें दो सी एच टू आ गया। आई बात समझ में? तो आपको लगातार देखने हो तो फिर इन दोनों को लगातार देखिएगा तो इसमें देखो C H three C H two O H C H three C H two एक एक्स्ट्रा सी एच टू इससे और इसमें आ गया। आई बात समझ में? तो दो लगातार अगर आप होमोलोगस सीरीज़ के साथ, ध्यान सुनो, होमोलोगस सीरीज़ के दो लगातार अगर कंपाउंड उठाते हो तो उनमें कितने का डिफरेंस होता है? सी एच टू का डिफरेंस होता है या 14 ग्राम अकॉर्डिंग टू मास, द्रव्यमान के अनुसार 14 ग्राम का डिफरेंस होगा। तो दूसरा लाइन ये इंपॉर्टेंट है। तीसरा, each member of homologous series contains different physical properties, मतलब जितने सारे मेंबर्स होंगे, जितने सारे उस श्रेणी में आ रहे हैं, सबकी फिजिकल प्रॉपर्टी क्या होगी? डिफरेंट होगी। इस पे डिस्कशन तो मैंने अभी कर ही दिया था। Homologous can be represented by same general formula. अगर एक होमोलोगस सीरीज़ है ना, एक आपके पास अगर सजातीय श्रेणी है, तो उन सबके लिए आपके पास एक ही फॉर्मूला होगा और उस एक ही फॉर्मूला से उस पूरे सीरीज़ को आप रिप्रेजेंट कर सकते हो, और ये आप करते आए हैं। जैसे अगर मैं आपसे कहूँ कि मुझे मीथेन लिखना है, जैसे सी एच फोर आप लिखते हो ना, तो मैं इसको चाहूँ तो ऐसे भी लिख सकता हूँ। देखो जरा, दिख रहा है आपको? अब मैं क्या करता हूँ, एक सी एच टू बढ़ाता हूँ, C H three C H two, यहाँ पे एच, ध्यान से देखो ये क्या है, दिख रहा है आपको? कितना का डिफरेंस दिख रहा है?
इसमें और इसमें कितने का डिफरेंस दिख रहा है? सी एच टू का डिफरेंस दिख रहा है? फिर और बना सकते हो आप, सोचो। C H three C H two फिर सी एच टू फिर एच आई बात समझ में? तो ये जो मैं बनाते जा रहा हूँ, ये क्या है? सजातीय श्रेणी है, होमोलोगस सीरीज़ है। अब इसके लिए अगर मुझे एक फॉर्मूला लिखना हो ना तो एक ही फॉर्मूला से ये सब रिप्रेजेंट हो जाएँगे और वो फॉर्मूला आप जानते हो, इसका जनरल फॉर्मूला क्या होता है? C N S two N plus two. आई बात समझ में? तो जो आप जनरल फार्मूला जो बोलते हो ना कि इसका अल्केन का जनरल फार्मूला क्या होगा, अल्कीन का जनरल फार्मूला क्या होगा, अल्काइन का जनरल फार्मूला क्या होगा, तो जो आप सामान्य सूत्र बोलते हो ना, जनरल फार्मूला जो बोलते हो, वो एक होमोलोगस सीरीज़ का जनरल फार्मूला है। आई बात समझ में? उसमें n का value one two three four five six seven eight जो पुट करते जाते हो तो बेसिकली वो चेंज कितना क्या करता है, एक कार्बन और दो हाइड्रोजन को चेंज करता है। आई बात समझ में? जैसे ही एक नंबर बढ़ाओगे, एक नंबर घटाओगे, तो कितना का डिफरेंस आ जाता है? सी एच टू का डिफरेंस आ जाता है। चाहे आप कोई भी उठा लो। तो ये आपका इसका जनरल फार्मूला क्या हो गया? C N S two N plus two. अगर इसके लिए आप एक जनरल फार्मूला लिखना चाहते हो तो इसके लिए भी लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? अगर इसके लिए आप लिखना चाहें अल्कोहल के लिए तो ऐसे लिख सकते हैं, C N S two N plus one और ये आपका हो जाएगा अल्कोहल ओ एच। अब इसमें रख लीजिए, एन का वैल्यू वन रख के देखिए तो सी वन एच दो एकम दो एक तीन, C H three O H पहला आ जाएगा। एन का वैल्यू टू कर लो, जैसे टू करोगे तो क्या आ जाएगा? सी टू एच दो दूना चार एक पांच, देख लो दो कार्बन पाँच हाइड्रोजन और ओ एच। तीन कर लो आ जाएगा चार, अगला वाला आ जाएगा पांच, अगला वाला आ जाएगा। आई बात समझ में? कोई दिक्कत? तो ये होमोलोगस सीरीज होते हैं, ध्यान रखना। तो इसके लिए भी एक जनरल फॉर्मूला लिख सकते हो। सोचो इसके लिए क्या लिखोगे आप? अगर इसके लिए इसका जनरल फॉर्मूला लिखना हो तो क्या लिख सकते हो आप? बोलो बोलो। C N S two N plus one C O O क्या लिख सकते हो? एच। क्या लिख सकते हो? सी ओ ओ एच। आई बात समझ में? तो कुछ ये चीज है आपका जो है सो कि होमोलोगस सीरीज। अब आप देख सकते हो यहाँ पे जो चीज मैं समझा रहा था वही यहाँ पे एज ए पेयर के तौर पे लिखा गया है। जैसे C N S two N plus one O H, ये एक अल्कोहल से जो होमोलोगस सीरीज बनेगा, ठीक है, ये एक होमोलोगस सीरीज का ही जनरल फॉर्मूला हो गया। अब इसमें एन का वैल्यू आप पुट करते चले जाओ वन से लेकर के आगे तक, क्या होगा आपको एक ही केमिकल प्रॉपर्टीज और डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज वाले कंपाउंड्स आपको मिलते जाएँगे। और लगातार दो कंपाउंड कहीं भी आप देखोगे ना तो उसमें डिफरेंट आपको एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का दिखेगा। आई बात समझ में? ठीक है। फिर यहाँ पे आप देखो C N S two N plus two alkane वाला दिख जाएगा, C N S two N देखो ये अल्कीन वाला दिख जाएगा, C N S two N minus two कौन सा ही है, अल्काइन वाला दिख जाएगा। देख लो एन के जगह वन पुट किया गया तो ये आएगा, दो रखोगे तो ये आएगा, तीन रखोगे तो ये आएगा। लगातार दो चेक करो, एक कार्बन का डिफरेंस होगा, दो हाइड्रोजन का डिफरेंस होगा। आई बात समझ में? कोई दिक्कत? तो ये सब क्या है? सजातीय श्रेणी है, समजातीय श्रेणी है। आई बात समझ में? ठीक है। अरे नहीं होता है सजातीय मतलब एक ही जात का, एक ही जैसा, एक ही जैसा प्रॉपर्टी शो करने वाला, एक ही जैसा बिहेवियर दिखाने वाला। आई बात समझ में? ठीक है।
तो ये आपका जो है सो कि होमोलोगस सीरीज से ये पॉइंट्स है। तो एक काम करिए, पहले इसको नोट कर लीजिए डेफिनेशन, फिर एग्जाम्पल, फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ, इसको बनाया आपने। आपको ये बताना है कि इन ये जो दोनों दिए गए हैं, ये और ये, आपको बताना है ये होमोलोगस है कि नहीं है, सजातीय श्रेणी है कि नहीं है ये। अच्छा, पहला है सजातीय श्रेणी, ये दोनों हैं, तो चलिए मैं यस का साइन लगा देता हूँ। ये वाला है कि नहीं है? अच्छा, कितने लोग कह रहे हैं नहीं, हाथ उठाइए। ठीक, चलिए ये मैं क्रॉस लगा देता हूँ। ये है कि नहीं है? ये कितने लोग कह रहे हैं? अच्छा, ये सारी जनता कह रही है, ठीक। अब मेरा सुनिए, ये भी होमोलोगस है। क्या है? ये भी होमोलोगस है। मैंने आपसे ये थोड़ी पूछा कि दो लगातार होमोलोगस है कि नहीं, मैंने आपसे ये पूछा कि ये सजातीय श्रेणी से है कि नहीं है। एक बात बताएँगे आप, वापस आइए, वापस आइए। अगर मैं इसको ले लूँ और यहाँ से इसको ले लूँ तो क्या ये दोनों अलग-अलग होमोलोगस सीरीज के हैं? ये दोनों एक ही सजातीय श्रेणी के हैं कि अलग-अलग हैं? हाँ? तो आपने इस चीज को पता है किस लाइन को पकड़ के बैठ गए आप? ये वाला, two consecutive members of homologous series differ by C S two. आप ये ढूँढने लगे कि इन दोनों में जो लगातार जो दिख रहा है वो सी एस टू का नहीं, दो कार्बन और चार हाइड्रोजन का डिफरेंस है। आई बात समझ में? तो ऐसा नहीं है। आपको क्या कहा गया, ये जिस होमोलोगस सीरीज का है ये भी उसी होमोलोगस सीरीज का है, तो दोनों ही एक ही होमोलोगस सीरीज के हैं, दोनों में एक ही फंक्शनल ग्रुप है, यहाँ भी अल्कोहल है, यहाँ भी अल्कोहल है, दोनों की केमिकल प्रॉपर्टी सेम है, दोनों की फिजिकल प्रॉपर्टी अलग है, सारे डेफिनेशन सेटिस्फाई होंगे और दोनों ही होमोलोगस है भाई। हाँ, कंसेक्यूटिव नहीं है, लगातार नहीं है। आई बात समझ में? कंफ्यूजन क्लियर हुआ? तो ये दोनों फिर से होमोलोगस हैं या नहीं है? क्लियर हो गया? चलिए, तो कहीं-कहीं आप छोटी-छोटी गलतियां करेंगे, बाकी मैं आराम से आपको समझा दूंगा। अब एक चीज़ बताना आप मुझे, एक क्वेश्चन मैं आपको और दे देता हूं। आपको बताना है कि ये वाला और ये वाला, ये दोनों होमोलोगस हैं या नहीं है, ये दोनों होमोलोगस हैं या नहीं है। अच्छा, कितने लोग कह रहे हैं नहीं है, हाथ उठाइए। अच्छा, कुछ जनता कह रही है नहीं है, तो चलिए मैंने क्रॉस लगा दिया। कितने लोग कह रहे हैं होमोलोगस सीरीज से हैं, हाथ उठाइए। इसमें कोई नहीं जा रहा है। तो सवाल है कि ये सही बोला आपने, ये होमोलोगस नहीं है। क्यों नहीं है, आप कारण ही बता सकते हैं?
अगर अच्छा डायरेक्ट जोड़ देंगे तब तो दोनों सेम ही हो जाएगा, तो फिर तो वैसे भी नहीं होगा वो। इसमें कौन सी बड़ी बात है? कारण सही नहीं पता चला। और कोई बताएगा? अरे वाह, क्या बात है, ये हुई ना बात। दोनों में फंक्शनल ग्रुप ही अलग अलग है। यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप कौन है? फिनॉल है भाई वो। हर ओ एच दिखने वाला अल्कोहल नहीं होता। आई बात समझ में? हर इंसान देखने दिखने वाला इंसान नहीं होता। आई बात समझ में? हाँ गजब वाले। अब जहाँ देख लोगे मेरे जैसा सबको शंभू सर समझ लोगे तुम। चलो वापस आओ, इधर देखो, इधर देखो, बताओ बताओ, हर मेरे जैसा दिखने वाला शंभू सर हो सकता है क्या? नहीं हो सकता ना भाई, तो समझा करो बात। तो ये क्या बताओ? अल्कोहल है, खुशबू से पहचानो इसको। और ये क्या है? फिनॉल है। क्या ये फिनॉल है? आई बात समझ में? तो ये दोनों डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप्स हैं, तो इसके वजह से इनकी कोई चर्चा ही नहीं होगी, कोई कंपेयर ही नहीं होगी। आई बात समझ में? चलो और दे दे एक, चलो एक और दे देता हूँ। अब वैसे आप बता दोगे, चलो बताओ। हम्म, एक मिनट माफ करना, यहाँ एन एस टू होगा। बताओ बताओ, ये दोनों होमोलोगस है कि नहीं है? हाँ? नहीं है। कितने लोग कह रहे हैं नहीं है? हाथ उठाओ। क्यों नहीं है बताओ? ये कौन सा है बताओ? प्राइमरी एमीन, प्राइमरी अमीन। ये क्या है? बहुत अच्छे, क्या बात। ना ना ना, ये प्राइमरी अमीन है, ये सेकेंडरी अमीन है। नहीं, हम मानवे नहीं करेंगे, नहीं ये हो नहीं सकता। कौन प्राइमरी अमीन है? उधर उधर, अच्छा ये वाला, ये प्राइमरी अमीन है। अच्छा जी, ये प्राइमरी अमीन है। देखो तुम लोग सही से बताओ, वरना हम तुम लोगों को पोटेशियम अमीन कहा करेंगे। आई बात समझ में? चलो ये ध्यान से बताओ, ये कौन है बताओ? सेकेंडरी अमीन है। कोई दिक्कत? अरे बोलो। तो इन दोनों में फंक्शनल ग्रुप ही अलग है। इन दोनों में ये कहाँ हेल्प मिला हम लोगों को? जहाँ हमने ये लिखा था कि प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी अमीन तीनों क्या होते हैं? डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप होते हैं। आई बात समझ में? तो जो अभी पहले पढ़ते जाओगे ना, उससे आगे सब क्लियरिटी मिलती जाएगी और सही सही आंसर कर पाओगे आप, ठीक है? तो ये ध्यान रखना। चलो, ये छह और सात ट्राई करोगे क्या? बताओ, ये दोनों होमोलोगस हैं या नहीं हैं? और ये दोनों होमोलोगस हैं या नहीं हैं? अच्छा, बड़ी जल्दी जल्दी आंसर दे रहे हैं आप लोग। तो आप लोग कह रहे हैं सर ये दोनों होमोलोगस नहीं है, ये दोनों भी होमोलोगस नहीं है। अच्छा ये क्यों नहीं है बता सकते हो कारण इसका? ये दोनों सेम ही है या अलग अलग है? अच्छा यहाँ कीटोन है और यहाँ इथा, अच्छा सेम ही है, ठीक है। अनुष्का अलग अलग है। तो यहाँ क्या है? कार्बोक्सिलिक एसिड वहाँ पे है, यहाँ पे अच्छा ये ईथर है और ये कीटोन है। अच्छा ठीक है, आप भी बताना चाहते हो बता लो। हाँ बोलो। ये क्या है? एस्टर है। अरे भैया ये एस्टर है, क्या है ये? एस्टर है। कल एक लाइन बोला था मैं जब फंक्शनल ग्रुप लिखवा रहा था ना, तो बोला था कि जाके स्ट्रक्चर को गौर से देखिएगा, बोला था उसमें ये लाइन बोला था, ठीक है। स्ट्रक्चर को जब तक गौर से नहीं देखिएगा ना, कैसे आप लोगों को दिख गया है कि ये वाला ये वाला सेम है। चलिए ठीक है, मान लेते हैं कि double bond O double bond O दिखा, ठीक है, ये भी ओ दिखा, ठीक है। इस ओ के साथ हाइड्रोजन साफ साफ दिख रहा है, इस ओ के साथ यहाँ पे अगर सिंगल है तो यहाँ पे हाइड्रोजन आएगा, ये कार्बन आएगा। जहां पे बॉन्ड लाइन फॉर्मूला पढ़े हो, कौन सा बॉन्ड छुपाया जाता है? सी एच बॉन्ड छुपाया जाता है, कोई और भी बॉन्ड छुपाया जाता है? अगर यहाँ पे हाइड्रोजन होता ना, तो यहाँ पे बॉन्ड दिखाया ही नहीं जाता। और वैसे भी यहाँ पे ओ एच है, सी एच बॉन्ड छुपाया जाता है, तो कार्बन तो है नहीं, तो एच दिखाना ही पड़ता हमको, और बॉन्ड वहां रहता ही रहता, जैसे यहाँ पे दिखाया गया है। बॉन्ड लाइन फॉर्मूला में सिर्फ सी एच बॉन्ड छुपाया जाता है। अगर ये बॉन्ड दिख रहा है तो वो सी एच बॉन्ड नहीं है, तो यहाँ पे एच आप बोल ही नहीं सकते हो कि यहाँ पे एच आने वाला है, और वैसे भी ये सी नहीं है, तो यहाँ पे क्या आने वाला होगा? यहाँ पे कार्बन होगा, और इससे क्या जुड़ा होगा? तीन हाइड्रोजन होगा। देखो ध्यान से, यहाँ पे क्या होगा सोचो, सी एच थ्री, यहाँ पे कार्बन, चार बॉन्ड हो गया, मत दो कुछ इसको, ये तो ऑक्सीजन है, दो बॉन्ड बनाता है, दो बना चुका है, इसी को स्ट्रेट दिखाओगे ना तो C H three C double bond O, इससे जुड़ा हुआ ऑक्सीजन और इससे जुड़ा हुआ ऐसे सी एच थ्री। अब देखो ध्यान से क्या दिख रहा है, एस्टर है कि नहीं है? एस्टर है कि नहीं है बताइए। कैसे? आधी जनता कह रही है सेम है सेम है सेम है। क्या चल रहा है? आप लोग कह रहे हो समझ में आ रहा है। क्या समझ में आ रहा है यार? मुझे लग रहा है बहुत आसान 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 पढ़ा रहा हूँ, अच्छा ही चल रहा है सब। अंदर तो कुछ और ही चल रहा है। इसमें आप अभी पकड़ ही नहीं पा रहे। अच्छा कई लोग ये बोले ये कीटोन है। अरे यार कीटोन तब होता है जब इस कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ से ऑक्सीजन जुड़ा हो, लेकिन फिर इधर भी अल्काइल हो, आर हो, इधर भी आर हो। आपने सही से देखा था क्या लिखवाया था मैंने? आर सी ओ आर था वो। और आर के जगह बार बार क्या बोल रहा था मैं? या तो हाइड्रोजन आएगा या सी एच थ्री आएगा, मिथाइल आएगा, इथाइल आएगा, ऐसा आना चाहिए। सीधा दिमाग में रखो, मैक्सिमम टाइम पे कार्बन आना चाहिए आर के जगह पे। ओह, तकलीफ दे दिया आप लोगों ने मेरे को, बहुत दुख हुआ मुझे, दुख जितना दुख नहीं हुआ। आप लोग अभी भी गलत पहचान रहे हैं तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ। ऑब्जर्व करिए जाके घर में बैठ के, पन्ना खोलिए, फंक्शनल ग्रुप बनाइए और खूब बढ़िया से उसको देखिए, फिर खुद से बॉन्डलाइन फार्मूला बनाइए, एक एक बड़ा बड़ा बनाइए, उसमें सब मिला के डाल दीजिए, दस गो, आठ गो, पंद्रह गो डालिए एक ही स्ट्रक्चर में, पूरा एक एक पन्ना भारी है, कोई दिक्कत नहीं है। रफ पेज जो भी मिल जाए उसे भारते रहिए, बनाते रहिए, जब तक देख के पकड़ में नहीं आ जाए कि ये क्या है कैसे है, तब तक वो करते रहिए काम। तो भाई साहब इसमें क्या है बताओ, एस्टर है, इसमें क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, तो दोनों में डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप है, तो ये तो नहीं होंगे होमोलोगस। आगे आ जाते हैं इन पे। चलो इसमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप दिख रहा है, अल्कोहल है। इसमें क्या दिख रहा है, इसमें ये ईथर है, क्या है ये ईथर है, तो इसमें भी डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप है, ये भी नहीं होंगे। आई बात समझ में, क्लियर है? तो देखो सही डेफिनेशन पढ़ा रहा हूँ, सब कुछ सही बता रहा हूँ, लेकिन आप लोग जब थोड़ा मेहनत ही नहीं करोगे। कल कितने लोग घर पे गए तो बैठ के ऑब्जर्व किए टेबल को अच्छे से, प्रयास किए थोड़ा बहुत याद करने का, क्यों बाकी लोग क्यों नहीं किए? कीजिए कीजिए, जरूरी है। ये समझ में आया? बैठ जाइए बैठ जाइए। तो अब आप अगला एक टेबल आपको दिखाता हूं, दिख रहा है कार्बनिक यौगिकों का वर्गीकरण, क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। तो ये जो शुरू होगा ना, ध्यान सुन लीजिए, ये जो शुरू होगा ना, इसमें आपका जो फंक्शनल ग्रुप वाला टेबल है बहुत बड़ा रोल अदा करने वाला है। नोमेनक्लेचर जैसे ही शुरू होगा ना, वहाँ सब अच्छे से चाहिए। अगर वो आपको अच्छे से नहीं याद है ना, तो मैंने कल आपको दिया था दस, मैंने सोचा था कि कल आप दस बारह करके आओगे तो आज बस दस बारह हो जाएगा, और लास्ट में ऐसे भी छोटा छोटा है तो मैं बोल दूंगा कंप्लीट ट्वेंटी फोर कर लेना। तो कल बोला था दस, आज कंप्लीट हो जाना चाहिए था। अब आज दस को भी सही से ऑब्जर्व नहीं कर पाए हो तो फिर आगे आपका राम जाने। अब तो आपके लिए फिर सीधे चौबीस हो गए, सीधे बीस हो गए, सीधे पंद्रह हो गए, जितना आपने छोड़ा है अभी तक।
यही होता है। जो रेगुलर रहता है ना, जो रेगुलर रूटीन अपना कंप्लीट करता है, होमवर्क कंप्लीट करता है, उसके साथ लगता है कि हाँ ठीक है, वो बहुत आगे चला जाता है। आप लोग निरंतरता को समझते नहीं, ये चीज़ समझिए आप लोग, ठीक है? और यही मैं भी गलती कर रहा था, मैं ये बात क्यों उठाया? मैं भी यही गलती कर रहा था कि अभी बीच बीच में कभी हुआ कि दो दिन पढ़ूँगा ही नहीं, तीन दिन पढ़ूँगा ही नहीं, जब पढ़ने बैठूँगा तो छः घंटे लगातार, दस घंटे लगातार पढ़ूँगा, तो ऐसे नहीं, रोज़ चार घंटा पढ़ूँगा रूटीन बना के, लेकिन रेगुलर पढ़ूँगा। उससे क्या होगा कि दस दिन में आप चालीस घंटे पढ़ लोगे। एंड तो ऐसे पता लगेगा कि तीन दिन पढ़ा, फिर तीन दिन छोड़ दिया, तीन दिन पढ़ा, तो पता लगेगा कि एक बार पढ़े छः घंटा, फिर छः घंटा, तो उतने ही टाइम बीता, लेकिन बारह घंटे ही पढ़ पाओगे, बाकी दिन आपने मौज मस्ती में निकाल दिया। आई बात समझ में? ठीक है। एक और चीज़ है, आप स्टूडेंट हैं तो आपके साथ बेनिफिशियल पता है क्या है कि आपको जैसे कोचिंग वगैरह आप दो तीन जगह पढ़ते हो तो उसमें थोड़ा सा टाइम आपको ज़्यादा किल होता है, नहीं तो एक जगह सब कुछ मिलता, सही सब कुछ व्यवस्था होता है, टीचर सब मतलब परफेक्ट होते हैं तो फिर दिक्कत नहीं, टाइम बचता है बच्चों का। और दूसरी चीज़ है कि आप जो घर पे जो टाइम मिलता है ना आपको, अगर घर पे कोई काम वगैरह नहीं है तो बढ़िया है। हम लोगों के साथ क्या है कि मतलब पढ़ने का अगर इंटरेस्ट कितना भी है तो छः घंटे सात घंटे आपका क्लास है तो क्लास तो लेना ही है, उससे आप वंचित रह नहीं सकते। छः सात घंटा क्लास लेने के पीछे आप समझ लो कि तकरीबन पाँच छः सात घंटा पहले मेहनत करो सिस्टम के ऊपर, वो सबका पीपीटी बनाओ, सबका मेहनत करो, तो वो अलग ही है। तो <clears throat> क्या बोला जाए, हम्म तो ठीक है, मतलब कल से ये शुरू होगा, लेकिन ध्यान रखिएगा इससे पहले कल आप सबकी जबान पे एक एक फंक्शनल ग्रुप का स्ट्रक्चर और वो जो नाम है दोनों याद होने चाहिए। आई बात समझ में? और अगले दिन यानी कल क्या होमवर्क दूँगा वही बता देता हूँ। मैंने बोला था प्रीफिक्स सफिक्स से कोई मतलब नहीं है अभी, मैंने ये भी आप सभी ने याद दिया था। मुझे स्ट्रक्चर पकड़ में आना चाहिए, आपको नाम सबका लाइन से याद होना चाहिए, ये दो काम दे रहा हूँ। और अगले दिन यानी कल का होमवर्क पता है क्या रहेगा कि सबके प्रीफिक्स आपको याद रहने चाहिए, सफिक्स अभी नहीं, सबके प्रीफिक्स याद रहने चाहिए। आई बात समझ में? तो धीरे धीरे चौथा दिन बोलूंगा प्रीफिक्स सफिक्स स्ट्रक्चर संरचना नाम लाइन से सब आपको पता होने चाहिए। जैसे जैसे दिन बढ़ता जाएगा वैसे वैसे वो टेबल हंड्रेड परसेंट आपके दिमाग में बस जाना चाहिए। आई बात समझ में? चलो एक बार कर लेते हैं। वैसे पहला क्या था बताओ? कार्बोक्सिलिक, दूसरा सल्फोनिक एसिड, तीसरा एसिड एनहाइड्राइड, चौथा एस्टर, पांचवा हाँ एसिड हैलाइड, छठा एसिड अमाइड, सिर्फ अमाइड होगा, एसिड अमाइड, हाँ सॉरी, हाँ सातवां साइनाइड, आठवां, नौवां, दसवां, ठीक है बढ़िया है। अब सुनो एक तरीका बता रहा हूँ। सबसे पहले आप नाम याद करो सबके लाइन से। पहले क्या याद करो? सबसे पहले लाइन नाम याद करो, उसके बाद आप दिमाग में चित्र बनाओ कि पहले अगर कार्बोक्सिलिक एसिड आ रहा है तो उसको देख लो, फिर सोचो कि कार्बोक्सिलिक एसिड का फिर स्ट्रक्चर वो दिमाग में इमेजिन करो कि कैसे है, कि कार्बन है, डबल बॉन्ड ओ जुड़ा हुआ है, यहाँ पे ऑक्सीजन है, इसके साथ एच जुड़ा हुआ है, ये आपको पता होना चाहिए। समझ में आ रही बात? पहले नाम याद करो सबका लाइन से, एक से वो चौबीस पच्चीस तक जहाँ तक भी है वो सबका लाइन से आपको नाम पता होना चाहिए, ठीक है।
नहीं दे रहा है? जैसे आप कैसे शुरू में आपको दिक्कत होती है, मैं समझता हूँ हाइड्रोजन हीलियम नाइन टेन में करते तो बहुत टफ होता था, लेकिन धीरे धीरे आपको याद हो जाता है, ऐसा नहीं नहीं होता है। वैसे ही कर लो, थोड़ा सा मेहनत कर लो। एक बार कर लोगे ना, फिर नोमेनक्लेचर में बहुत कम दिक्कत होगा, बहुत कम, सिर्फ़ रूल्स रेगुलेशन समझने हैं और वो सब प्रैक्टिस करते करते आपको आ जाएगा। चलिए, ठीक है तो रहने देता हूँ, बाकी अगले क्लास में।